हेलो एवरीवन, सो दोस्तों IBPS AFO prelims examination finally हो चुका है। एनालिसिस आप सभी ने देख ली होगी। I hope कि आपने सब चीजें देख लिया होगा, समझ लिया होगा कि कितने आपके अटेम्प्ट रहे, कितने बाकियों के अटेम्प्ट रहे, क्या नॉर्मल रुझान है, हम ये कह सकते हैं। बट जैसा कि स्टार्टिंग में टाइटल में हमने लिखा है प्रीलिम्स कट ऑफ, तो प्रीलिम्स कट ऑफ के लिए मैंने जैसा आपको एग्जाम से पहले कहा था मैं वैसा ही अभी कहूंगा। इससे पहले भी हमने डिस्कशन किया, चाहे कितना भी डिस्कशन हम कर ले, चाहे कितने भी स्टूडेंट से हम बात कर ले, प्रिडिक्शन हम नहीं कर सकते हैं। और प्रिडिक्शन के चक्कर में आप भी मत रहिए, क्योंकि उससे कोई बहुत ज़्यादा अच्छा होगा नहीं। अगर वो प्रिडिक्शन आपके अकॉर्डिंग होगा तो आपको अच्छा लगेगा, प्रिडिक्शन आपके अकॉर्डिंग नहीं होगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए इसलिए ये सबसे अच्छी चीज़ है कि आप अपने अकॉर्डिंग सोचिए, उसमें थोड़ा सा खुश होइए और फिर आगे अपने जो मेंस एग्जामिनेशन है उसके लिए प्रिपेयर कीजिए। यहाँ पे ये हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम को क्लियर करने के लिए प्रीलिम्स एक इंपॉर्टेंट गेट था। अगर आप उस गेट को क्लियर करते हैं उसके बाद जो मेन परीक्षा है वही मेंस की है, फिर उसके बाद इंटरव्यू है। तो अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर ठीक है, जब प्रीलिम्स होगा उसके बाद हम मेंस के लिए बहुत अच्छे से पढ़ेंगे या फिर तब शुरू करेंगे जब रिजल्ट आएगा। तो लास्ट ईयर मैं बताता हूँ, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी 2022 को पेपर होना था और रिजल्ट आया नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी को। तो आप देख सकते हो कि पूरे <clears throat> दस दिन पहले रिजल्ट आया, बहुत ज्यादा टाइम नहीं बचा। और पिछली बार पेपर इससे पहले हो चुका था, अराउंड 25 या 26 को पेपर था, इस बार तो 31 को पेपर हो रहा है। तो हम ये नहीं कह सकते कि रिजल्ट कब आएगा। जनरली इससे पहले पाँच सात आठ दिन में रिजल्ट आ जाता था, बट लास्ट ईयर बहुत ज्यादा लेट में रिजल्ट आया था और ट्वेंटी नाइन्थ को ही पेपर हुआ था। तो इसलिए अपनी मेंस की प्रिपरेशन करते रहिए। प्रीलिम्स के लिए जितना भी डिस्कशन करना है आज उस डिस्कशन को पूरा कर लीजिए और उसके साथ साथ 22 को विदा करते हुए उस डिस्कशन को भी विदा कर दीजिए और 23 में अपनी पढ़ाई को अच्छे से कीजिए। टारगेट हमारा वही रहेगा IBPS AFO 2022 and 23। तो कट ऑफ की जो बात है, है ना, आप कहेंगे कि सर प्रिडिक्शन कुछ तो, तो ये सारी कट ऑफ इससे पहले की ईयर्स की है, हमने ये पहले डिस्कस की थी। ये वाले फिल इन the gaps हैं, आप आज एग्जाम देके आए हैं तो आप ही इसको फिल कर सकते हैं, मैं इसको फिल नहीं कर सकता हूं। और मैं आपको लास्ट ईयर का बताता हूं कंडीशन, आप अगर आपको देखनी है तो लास्ट ईयर की आप जो एग्जाम एनालिसिस की वीडियोस होती हैं आप उनको देख सकते हैं। लास्ट ईयर रीजनिंग बहुत डिफिकल्ट आया था, कट ऑफ इतनी गई, ओके। जबकि स्टूडेंट्स, मैं आपको बताऊं कि 21.25 गई, जबकि बाकी स्टूडेंट्स का कहना था कि सर पेपर ओवरऑल तो ठीक ही था, कट ऑफ 40 या उससे ऊपर जाएगी, 50 या उससे ऊपर जाएगी, बट कट ऑफ कितनी गई थी twenty point two, twenty one point two five. अब कह सकते हो वैकेंसी ज्यादा है, इस बार वैकेंसीज कम है, तो अगेन कुछ भी हो सकता है क्योंकि बहुत सारे कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। जब आप इतनी सारी चीजें सोच सकते हैं तो आप फिर ये भी सोचिए कि कट ऑफ भी कुछ भी हो सकती है, इसलिए कोई बहुत ज्यादा फायदा इसमें नहीं है। ओके, सो कट ऑफ के लिए हमारा डिस्कशन इतना ही रहेगा। इंपॉर्टेंट जो बात है वो मैंने आपको बता दी है, 29 जनवरी रिजल्ट कब आएगा प्रीलिम्स का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद आपके पास कितना प्रिपरेशन करने का टाइम मिलेगा या अभी से आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। ये सोचते हुए आपको चलना है। कैसे स्टार्ट कीजिए, सबसे पहले Previous year Paper दीजिए। आज क्या करना है, थर्टी फर्स्ट का डे है, डेफिनेटली सेलिब्रेशन तो बनता ही है, है ना, सेलिब्रेशन हमें करना ही है। ये जरूर देखिएगा थर्टी फर्स्ट की रात को, है ना, न्यू ईयर स्टार्ट होने से पहले इस साल आपने बहुत बड़ी चीज क्या की और क्या मिस की। ओके, नेक्स्ट ईयर में क्या आप टारगेट करना चाहते हैं, है ना। हम रेजोल्यूशन के नाम पे बहुत सारी चीजें सोचते तो हैं, करते तो हैं, बट होती नहीं है। बट इतना एनालाइज जरूर कीजिए कि आपकी जॉब के पर्सपेक्टिव में, आपके एजुकेशन के पर्सपेक्टिव में ये साल कैसा रहा, आने वाला साल कैसा रहेगा। Previous year Paper दीजिए। फर्स्ट को जब आप उठेंगे दिन तक, तो उसके बाद Previous year Paper को देखिए सबसे पहले, फिर उसके बाद सिलेबस देखिए और फिर अपने सोर्सेज को फिक्स कीजिए, पढ़ना शुरू कीजिए पूरे भरोसे के साथ। ये आपको स्टार्ट करना है, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। मेंस एग्जामिनेशन को जब एनालाइज करेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को, सबसे पहले कुछ ट्रेंड्स को देखने की कोशिश कीजिएगा। जैसे यहाँ पे हमने कुछ सब्जेक्ट्स में इसको डिवाइड किया है, current agriculture, agronomy, soil science, irrigation, horticulture extension, entomology, pathology. 2021-22 जो कि जनवरी 2022 में पेपर हुआ था, उसमें कौन से क्वेश्चन थे, जनवरी 2021 में जो क्वेश्चन हुआ था उसमें कौन से क्वेश्चन थे। इससे आपको एक लगभग ट्रेंड पता चलता है कि इस टॉपिक से कितना क्वेश्चन आने वाले हैं। तो जनरली क्या होता है ना कि हम अपनी पूरी एनर्जी एग्रोनॉमी या फिर सॉइल साइंस में लगाते हैं। लास्ट ईयर उससे बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आए, उससे पहले आए थे 20 क्वेश्चंस के अप्रॉक्स एग्रोनॉमी सॉइल साइंस आए थे, बट लास्ट ईयर अगर आप देखोगे 7 8 10 क्वेश्चन इसमें से आए थे। इसके अलावा मैं देखता हूँ एक मेजर पोर्शन हमारा टाइम जाता है करंट एग्रीकल्चर, नाबार्ड नॉर्म्स, ये वो सो पता नहीं क्या क्या चीजें आप लोग पढ़ लेते हैं या फिर सोचते हैं कि ये सारी चीजें पढ़नी है। उसमें भी आप देख सकते हो कि करंट एग्रीकल्चर में कितने क्वेश्चन आपके आते हैं। इसमें कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जिसके लिए कि किसी भी लोन के नॉर्म्स को आपको पढ़ना पड़े। ये देखिए कि fair and remunerative prices MSP से रिलेटेड है, एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन, यूरिया का बैग का साइज कितना है, credit E N W R receipts पे agri agri clinic and agri business centres जो कि स्कीम है नाबार्ड की, बस वो पूछा जाता है। तो इसलिए उतना ही फोकस कीजिए जितना कि इंपॉर्टेंट है और जितना किया जा सकता है। हमें वो चीजें नहीं पढ़नी है जो बैंक ज्वाइन करने के बाद काम करने पड़ेंगे। ओके, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस देख के अपने टाइम को थोड़ा सा समझ के करना है। सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि यूट्यूब पे आपको जो मिला आपने पढ़ लिया, वो कितना फायदेमंद है थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, और वो कहाँ से सोचेगा, Previous year Paper से। इसलिए Previous year Paper को पढ़ना बहुत जरूरी है। इसके बाद थोड़ा सा इसको हम एक दूसरी वीडियो में डिटेल में भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी हम स्टडी प्लान और ये सारी चीजें डिस्कस कर रहे हैं। तो मैंने बेसिकली आपको बताया कि आप ऐसे ब्रॉड टॉपिक्स में आप इसको कीजिए। जैसे लास्ट ईयर हमने देखा था कि फूड टेक से पांच क्वेश्चंस हमको देखने को मिले थे, पास्चराइजेशन से, गोल्डन राइस, टीएसएस कंटेंट, ये सारी चीजें। जनरली एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस पढ़ते पढ़ते हम ये चीजें छोड़ देते हैं और ये जितनी चीजें हैं इनसे ही आप देखेंगे कि मेजर सिलेक्शन होना या नहीं होना निर्भर करता है, क्योंकि एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस आप कितना भी पढ़ लीजिए हर स्टूडेंट उतना ही पढ़ रहा है, ये आप समझ के चलिएगा। ओके, सो प्रिपरेशन आपको अभी से स्टार्ट करनी है। कैसे करनी है, ixamBee में जैसे हम लोग ने अभी लाइव क्लासेस शेड्यूल बनाया है, इससे पहले हमने प्रीलिम्स के लिए दिया था, ये आप देख सकते हैं हमारा लाइव क्लासेस का शेड्यूल है। डेली लाइव क्लासेस हमारी होंगी और थर्टी लाइव क्लासेस टोटल हमने शेड्यूल की है, रोज चार बजे, और जिस दिन दो क्लासेस हैं तो दूसरी क्लास दिन में बारह बजे होगी, तो रोज शाम को चार बजे ये क्लासेस होंगी। आप देख सकते हैं कि हमने इसमें सारी चीजों को वेल डिजाइन मेंटेन किया है जो प्रीवियस एग्जामिनेशन के ट्रेंड के अकॉर्डिंग है। जैसे करंट एग्रीकल्चर, then agronomy का revision, soil science, current agriculture part two, soil science, फिर animal husbandry, agronomy, agri schemes, plant nutrition, physiology, agriculture schemes का दूसरा part, entomology, animal husbandry, house flooring spacing, horticulture, fisheries, entomology, NABARD subsidies, agriculture subsidies, subsidies वाला पार्ट इंपॉर्टेंट होता है। Horticulture part two, agriculture and allied production data, data बहुत इंपॉर्टेंट है, agriculture extension, animal husbandry, irrigation. तो यहाँ पे हमने ये कोशिश की है कि हम अपने आने वाले तीस दिन में हम सारे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को क्वेश्चन एंड आंसर्स के थ्रू, हम ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ये पढ़ना शुरू करेंगे कि agronomy word you know derive from agros plus nomos, वैसी वाली चीजें क्योंकि आपने डेफिनेटली पढ़ ली होंगी, उसको भी कवर करेंगे, बट क्वेश्चंस एंड आंसर्स के थ्रू, क्योंकि लास्ट ईयर का जो पेपर था उसमें जो क्वेश्चंस थे उसमें बहुत बड़े बड़े क्वेश्चंस थे, आपके लिए अंडरस्टैंडिंग उसमें होना बहुत जरूरी थी, ऐसा कोई डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं था। Previous year Paper देखेंगे आपको उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन लिखेंगे दिखेंगे क्योंकि वो मेमोरी बेस्ड है, बट क्वेश्चन बहुत ज्यादा डिटेल में लास्ट टाइम पूछे गए थे। तो ये हमारा उनतीस जनवरी तक, अट्ठाईस जनवरी तक का शेड्यूल है, इसको देख सकते हैं। इसके अकॉर्डिंग हमारी लाइव क्लासेस सारी की सारी रहेंगी। इसके अलावा हमने एक स्टडी प्लान भी आपको दिया था। अल्टीमेटली जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है, आप अपने नोट्स जरूर बनाइए, मेक योर ओन नोट्स, और नोट्स को बार बार रिवाइज कीजिए, जितना रिवीजन करेंगे उतना अच्छा होगा। If you work it will definitely work, है ना। मेहनत आपको करनी पड़ेगी, हमें इस उम्मीद में नहीं रहना है कि बस वन लाइनर हमें मिलते जाए हम पढ़ते जाएं, ऐसा नहीं होता है। डिटेल में पढ़िए, वन लाइनर खुद से बनाइए, सबसे अच्छी आपकी स्ट्रेटजी वही होगी। इसके अलावा जो हमारे कोर्सेज हैं, अगर आप एनरोल करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जो ऑलरेडी एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये सारे सेशंस रहेंगे ही, जो लाइव क्लास स्टडी प्लान मैंने आपको शो किया इसके अकॉर्डिंग आप पढ़ सकते हैं। उसको डेली टारगेट बना के चलिए कि आज मैंने इतना जरूर कवर करना है। सो this time IBPS AFO का कोर्स हम फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज में दे रहे हैं। बेसिकली क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरी आती है कि सर बाकी सारी चीजें तो ठीक है बट मॉक टेस्ट प्रोवाइड करा दीजिए, बाकी चीजें नहीं चाहिए, या फिर बाकी चीजें लाइव क्लास या मॉक टेस्ट है ना, सबका अपना अपना रहता है कि किसी को लाइव क्लास चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ कि हमारे ऐसा कोई सेग्रीगेशन या फिर सेपरेशन नहीं है, पूरा कोर्स की ही आपको एक्सेस मिलेगी और उसमें हर एक टॉपिक के लिए एक शॉर्ट वीडियो रहती है, पीडीएफ रहते हैं और उसके अनुसार चैप्टर टेस्ट होते हैं, उसके अलावा अलग से मॉक टेस्ट होते हैं, लाइव क्लासेस चलती हैं और इंटरव्यू गाइडेंस। तो ये सारी ही चीज़ें रहेंगी, इसमें से कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि हम कुछ निकाल के कुछ अलग कर दें, ऐसा कुछ भी नहीं है, सारी चीज़ें इसमें रहेंगी। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग डेमो देख के ले सकते हैं। इसके अलावा Previous year Paper, mock test आपको ixamBee की वेबसाइट में फ्री में मिल जाएंगे। सो आप वो सारी चीज़ें देख सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। So this is all for today. इसके अलावा किसी का कोई भी डाउट, क्वेरी, क्वेश्चन है आप हमें लिख सकते हैं। किसी भी स्टूडेंट को कोई भी इशू है तो आप हमें लिख सकते हैं। एंड जैसा मैंने स्टार्टिंग में कहा था, अपने को बार बार रिपीट करिए कि आप ये चीज़ कर सकते हैं और जो चीज़ हो चुका है उसको छोड़ दीजिए, जो आगे होने वाला है उसको ध्यान में रखते हुए आगे को प्रिपरेशन कीजिए। यही बात हम सेलिब्रेट करते टाइम भी बोलते हैं, 2022 जैसा था वैसा था, 2023 को हम बहुत अच्छा बनाएंगे। So again wishing you a very happy and prosperous new year 2023। Thank you everyone for watching this video.